ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। हमारी बाधाएं परेशानियां खत्म होने का नाम नहीं लेते। हम बहुत दिनों से, बहुत वक्त से, एक निश्चित अवधि से बहुत परेशान हैं, चाहे वो व्यापार को लेकर हो, परिवार को लेकर हो, वो जीवन के किसी भी क्षेत्र में आपकी परेशानियां चल रही होगी। वो परेशानियों का क्षेत्र बहुत विस्तार पूर्वक होता है। आपकी कोई भी परेशानी हो जिसको लेकर अभी आप वर्तमान अपने दिमाग में उसके उस परेशानी को लेकर बहुत बेचैन है, बहुत नेगेटिव फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो दोस्तों ये वीडियो शायद जो आपके मन में चलने वाली जितनी सारी परेशानियां हैं, जो बहुत दिनों से परेशान हैं, उनका समाधान आपको इस वीडियो में ज़रूर मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपसे एक निवेदन है कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है। आपके जो भी प्रश्न होंगे, जो भी परेशानियां होगी, उसके लिए एक सकारात्मक चर्चा अवश्य रूप से आप हमसे कर सकते हैं। जब कभी भी कोई व्यक्ति बहुत परेशान होता है, बहुत हताश होता है, बहुत निराश होता है, तो उसके जीवन में बहुत नेगेटिविटी उस पर हावी हो जाती है। उसकी सोचने और समझने की जो शक्ति होती है वो उसके मन में बस नकारात्मकता ही चीज़ें सोचते रहता है। तो ऐसी अवधि में सबसे पहला कदम आपको अभी उठाना है, ज़्यादा नकारात्मक नहीं सोचना है। जितना नेगेटिव सोचोगे उतने हालात खराब हो गए, क्योंकि नकारात्मक सोचोगे तो नकारात्मक चीज़ें दिखाई देगी। इसलिए अच्छा सोचने की कोशिश करें। ठीक है, ये बहुत कठिन कार्य है वर्तमान में, लेकिन कुछ उपाय हैं, कुछ तरीके हैं, अगर आप इन्हें अपनाएंगे तो चीज़ें आपके फेवरेबल होगी, आपके पक्ष में होगी और धीरे-धीरे आपके हालात बहुत सही हो जाएंगे। सर्वप्रथम आपको पांच हल्दी की गांठें लेना है, बहुत आसानी से बाजार में मिल जाती है। अगर नहीं तो जो घर में हल्दी हम खाते हैं वो हल्दी भी आप ले सकते हैं। वो हल्दी आप एक पुड़िया में बांधें, गांठ हो तो उस गांठ को भी भगवान भोलेनाथ को आप अर्पित करें, या उस हल्दी अगर आप गांठ नहीं खरीद सकते हैं तो जो हमारे घर में खाने वाली हल्दी इसे भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें। अर्पित करने के बाद उस गांठ को जमीन में गाड़ देना है। जैसे आप उस गांठ को जमीन में गाड़ देंगे, वैसे ही कुछ ही दिनों में, सात दिन आठ दिन में आपके जो भी काम है जिसकी वजह को लेकर आप परेशान हो रहे हैं, वो कामों में आपको एक सकारात्मक चेंज दिखाई देगा। दूसरा काम आपको ये करना है कि जो भी आपके घर के आसपास शिव मंदिर है, शिवालय में जाकर आपको एक हज़ार आठ बार स्वयं को महामृत्युंजय मंत्र के जाप करना है। एक हज़ार आठ बार, ये बात याद रखिएगा। अगर नहीं महामृत्युंजय मंत्र जप आप कर सकते हैं तो ओम नमः शिवाय का जप आपको करना है। एक हज़ार बार एक बार में बैठकर करना है। आप जब ये मंत्र करेंगे तो आने वाले सात दिनों में भी इन मंत्रों के प्रभाव आपके जीवन पर, आपकी जो भी मनोकामना होगी जिसको लेकर आप परेशान हो, हो रहे हैं, सात दिनों में आपके जीवन में एक सडन चेंज दिखाई देगा। तीसरा काम करना है कि आप अपने घर के आसपास जो भी शिवालय हो, भगवान भोलेनाथ के मंदिर में बैठकर भगवान भोलेनाथ को गीता के ग्यारहवां अध्याय सुनाए, खुद पढ़ें और भगवान को ग्यारहवां अध्याय आप सुनाएं। ये प्रयोग आप सोमवार को कर सकते हैं, एक बार करना है बस। आने वाले सात दिनों में इसका भी बहुत सकारात्मक प्रभाव दिखाई देगा। ओम नमः।